Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग डिस्कस करने वाले पांच ऐसे Trading Tips जो बहुत आपको यूजफुल होने वाले हैं आपकी एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए, ठीक है। बहुत लोगों की यही कंप्लेन होती है कि उनकी एक्यूरेसी सही नहीं है, एक सही जाता है ट्रेड तो दूसरा गलत जाता है। तो इसके लिए किस तरह के रूल्स को फॉलो करना है, पांच बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स बताऊंगा और इन रूल्स को मैं खुद पर्सनली फॉलो करता हूं और इसके पीछे का रीज़न भी बताऊंगा, लॉजिक भी बताऊंगा, किस तरह से डेवलपमेंट होगी, ये सारा आपको रोड मैप में दे दूंगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो टिप है कि आपको एक्यूरेसी किस तरह से अपनी मेंटेन रखनी है वो है ट्रेड का टाइमिंग। तो ट्रेड का टाइमिंग आपको क्या लगता है, क्या आपको 9:15 को ही एंटर करना चाहिए, क्या आपको 9:20 को ही एंटर करना चाहिए, क्या आपको नौ साढ़े नौ के आसपास एंटर करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। अगर आप एक बिगिनर हो या फिर अगर आपको एक्सपीरियंस भी है तो भी आपकी एक्यूरेसी जो है वो सेकेंड हाफ में ट्रेड करने से ज़्यादा बढ़ेगी। कैसे? तो यहाँ पे आप चार्ट्स में देख सकते हो कि कभी भी इमीडिएटली आप सुबह सुबह आइडिया अगर लगाने को देखते हो या फिर आप सोचते हो कि क्या आज मार्केट यहीं से नीचे जाएगा, क्या मार्केट यहीं से ऊपर जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। आपको अगर एक्यूरेसी को बढ़ाना है आपको 12 बजे के बाद मिनिमम ट्रेड्स के सेटअप को लेना चाहिए, क्योंकि 12 बजे के बाद आप अगर देखोगे तो बड़े मूव्स भी आते हैं, लेकिन अब वो किस डायरेक्शन में आते हैं उसके लिए आपको हमारी वीडियोस देखनी पड़ेंगी, उसके लिए आपको स्ट्रेंथ, वीकनेस, ट्रैप trading, इन सब के बारे में नॉलेज रहना पड़ेगी। मैं आपको एक जनरल परसेप्शन बता रहा हूँ कि आपको 12 बजे के बाद ट्रेड लेना है, क्योंकि आपको पूरे दिन का सेंटिमेंट, पूरे दिन का डाटा भी आपको मिलता है एनालाइज करने के लिए, ठीक है। अभी अगर आप ओपनिंग पे ही ट्रेड लेने को देखते हो तो आपके पास क्या डाटा है, सिर्फ पास्ट का डाटा है, प्रीवियस डाटा है जो हो चुका है, उसके बेस पे आपको यहाँ पे डिसीजन लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आप उस पर्टिकुलर डे पे 12 बजे के बाद ट्रेड लेते हो तो 12 बजे तक जो मार्केट ने बिहेव किया है, मार्केट का मूड क्या है, क्या मार्केट तेज़ी से ऊपर जा रहा है, क्या मार्केट नीचे आ रहा है, क्या मार्केट किसको ट्रैप कर रहा है, कहाँ पे किसको ट्रैप किया है, कितनी बार ट्रैप किया है, ये सारी चीज़ों का अगर आपको आइडिया लेना पड़ेगा तो आपको 12 बजे तक एटलीस्ट वेट करना पड़ेगा। उसके बाद जब भी आप ट्रेड लोगे तो आपका जो एक्यूरेसी है वो ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगा, क्योंकि आपको उस पर्टिकुलर डे का जो मार्केट मूड होता है, मार्केट का सेंटीमेंट होता है, वो समझ के आप ट्रेड लोगे, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट थिंग कि सेकंड हाफ में थोड़ा सा ट्रेड करने का ज़्यादा कोशिश कीजिए, इमीडिएटली सुबह सुबह जंप मत कीजिए, चाहे मार्केट निकल जाता है तो छोड़ दीजिए, ठीक है। सेकंड जो पॉइंट है वो है सिंगल ट्रेड पर डे। अब सिंगल ट्रेड पर डे से होने क्या वाला है, तो मैं आपको एक साइकोलॉजिकल पॉइंट बताता हूँ, माइंडसेट का एक पॉइंट बताता हूँ। मैं अगर आपको बोलूँ कि आपके पास 10 चांस है तो आप क्या करोगे, कैजुअली ट्रेड कर लोगे, हाँ कोई बात नहीं मेरे पास 10 चांस है, एक ट्रेड अभी ले लेता हूँ, एक ट्रेड सुबह सुबह 9:15 को ले लेता हूँ, कोई बात नहीं एक दो ट्रेड में ऐसे लुटुआ, मेरे पास तो 10 चांस है, 10 ट्रेड लेने को बोला है तो मैं क्या करता हूँ 10 ट्रेड ले लेता हूँ। तो ऐसा आपकी साइकोलॉजी क्या करेगी, कैजुअल trading पे फोकस कर लेगी या फिर कैजुअल trading ऑटोमेटिकली आपसे हो जाएगी। तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या है, वन ट्रेड पर डे। अब सिंगल ट्रेड पर डे से होने के वाला है, सिंगल ट्रेड जैसा कि मैंने आपको बोला 10 ट्रेड जो है आप कैजुअली ट्रेड कर लोगे, लेकिन अगर मैं बोलूँ एक ही चांस है आपके पास तो आप क्या करोगे, पूरा फोकस उस एक ट्रेड में लगाओगे, पूरा फोकस उसके कंफर्मेशन ढूँढने में लगाओगे, पूरा फोकस आप लगाओगे कि क्या ये सेटअप वर्थ है, क्या मुझे इस ट्रेड को लेना चाहिए, पूरा सोच समझ कर सो, सोच समझ के ही आप उस ट्रेड को लोगे, राइट। तो सोच समझ के आप अगर ट्रेड को लोगे, कंफर्मेशन देख के लोगे, मार्केट के सेंटीमेंट को एनालाइज कर लोगे, वेट करोगे, पेशेंस के साथ ट्रेड करोगे और एक ट्रेड लेने के बाद आप होल्ड भी करोगे क्योंकि वो आपका फर्स्ट ट्रेड है। सेकंड थर्ड ट्रेड में आपकी साइकोलॉजी थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाएगी। अगर फर्स्ट एसएल आपका हिट हुआ है तो आप क्या सोचोगे, हाँ इससे ज़्यादा लॉस नहीं होना चाहिए, मुझे क्या करता हूँ छोटे से प्रॉफिट में आप रिकवरी मोड में आ जाओगे, ठीक है। अगर आपका फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट भी हो तो आप क्या सोचोगे, प्रॉफिट अगर कम होने को आया, थोड़ा सा मार्केट एसएल के नज़दीक आया तो आप बुक कर लोगे उसको छोटे से एसएल में, ये सोच के कि नहीं नहीं फर्स्ट ट्रेड प्रॉफिट में था, मुझे तो इतना तो लेके जाना चाहिए। तो इस तरह से साइकोलॉजी डिस्टर्ब हो जाएगी। तो सिंगल ट्रेड पर डे लो, सोच समझ के लोगे, जो आपकी रेगुलर क्वांटिटी है उसके साथ लोगे, प्रॉपर एसएल लगाओगे, प्रॉपर टारगेट तक वेट करोगे। तो सेकेंड पॉइंट था single trade per day. Third जो पॉइंट है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है सेम इंस्ट्रूमेंट में आपको ट्रेड करना है। अब ये मैं हमेशा आपको बताता हूँ, मेरे स्टूडेंट्स के साथ भी बताता हूँ मैं ये जो पॉइंट है, क्यों हमको सेम इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करना है। मुझे आप एक एक बात बताओ, यहाँ पे हज़ारों स्टॉक्स है, हज़ारों क्रिप्टोज है, हज़ारों फॉरेक्स है, हर चीज़ यहाँ पे ना बहुत सारी है, दो दो तीन तीन इंडेक्स है, ठीक है। इस तरह से स्टॉक्स भी है, क्रिप्टो भी है, फॉरेक्स भी है, सारी चीज़ें यहाँ पे है। तो हम लोगों को एक सेम इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करने से बेनिफिट क्या मिलने वाला है, मुझे आप लोग बताओ। दुनिया में हर कोई ह्यूमन है, राइट, इतने सारे इंसान हैं, लेकिन जो दिखने में ऊपर से सब सेम दिखते हैं ना, दो हाथ हैं, दो पैर हैं, बाल है, मुंह है, दो आँख है, नाक है, कान है, दिखने में हर इंसान ह्यूमन ही दिखता है, लेकिन डिफरेंस कहाँ पे, डिफरेंस है उनके नेचर में। तो नेचर और बिहेवियर जैसे इंसानों का अलग-अलग होता है, वैसे ही स्टॉक्स का भी नेचर अलग-अलग होता है। ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। तो सेम इंस्ट्रूमेंट में अगर आप ट्रेड करते हो तो आपकी एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, क्योंकि आप उसको कंटिन्यू ट्रेड करोगे तो आपको उसका बिहेवियर समझ में आएगा। जैसे कि मैं सिर्फ बैंक निफ्टी में ट्रेड करता हूँ, इसलिए मुझे पता है बैंक निफ्टी कब ट्रैप करता है, कब उसका रियल ब्रेकआउट कैसा आता है, फेक ब्रेकआउट कैसा आता है, ठीक है, कब वो एस एल हिट करके फिर से जाता है, कब हमको वेट करना चाहिए, कब कितने बार लोगों को ट्रैप करता है, किस पोजीशन में, किस सिचुएशन में ज़्यादा ट्रैप्स करता है, कहाँ पे हमको नहीं लेना चाहिए, कहाँ पे हमको लेना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें कैसे पता चलती है, अगर आप देखोगे तो लाइव मैंने सारी चीज़ें ऑलरेडी अपने चैनल पे बता रखी है कि कब मार्केट ट्रैप करता है, लाइव मार्केट में किस तरह से हमको ट्रेड लेना चाहिए, मार्केट में कौन से कौन से टाइप्स के ट्रैप्स होते हैं। तो बिहेवियर एनालिसिस इसी को बोलते हैं। तो बिहेवियर कैसे समझेगा, सेम इंस्ट्रूमेंट में बार बार ट्रेड करोगे ऑटोमेटिक उसका बिहेवियर समझेगा। और पैसा कमाने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट इनफ है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आपको, अ, कोई और तीसरा स्टॉक ही पैसा देगा, आज कोई और ही स्टॉक पैसा देगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप एक स्टॉक में, एक पर्टिकुलर स्टॉक में फोकस करो उस, या फिर एक पर्टिकुलर इंडेक्स में फोकस करो, किसी भी पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट में फोकस करो, आपको वो रिजल्ट ला के देगा, क्योंकि आप उसका बिहेवियर समझोगे, ठीक है। बिहेवियर समझोगे ऑटोमेटिक पता चल जाएगा उसका नेक्स्ट मूव क्या होता है, ठीक है। फोर्थ जो रूल है वो है same setup trading. Same instrument तो करना ही है, लेकिन सेम सेटअप भी यूज करना है।
ऐसा नहीं करना है कि आप सेम इंस्ट्रूमेंट तो कर रहे हो, जैसे कि बैंक निफ्टी अगर कर रहे हो तो कभी ब्रेकआउट ट्रेड ले रहे हो, कभी सपोर्ट पे बाय कर रहे हो, कभी ट्रैप TRADING यूज़ कर रहे हो, कभी इंडिकेटर बेस्ड TRADING कर रहे हो, कभी निफ्टी को देख के बैंक निफ्टी में ट्रेड ले रहे हो, बैंक निफ्टी को देख के निफ्टी में ले रहे हो। ऐसा नहीं करना है। सेम सेटअप, मैं अगर ट्रैप TRADING फॉलो करता हूँ तो मैं ट्रैप TRADING ही फॉलो करूँगा, चाहे आज मुझे वो मौका दे ना दे, कुछ भी हो। इस तरह से ही हमको सोचना है। तो सेम सेटअप क्यों फॉलो करना है? सेम सेटअप फॉलो करोगे, सिंगल ट्रेड पर डे लोगे तो इसका कॉम्बिनेशन कैसा बनेगा, डेली सिंगल ट्रेड और सेम सेटअप। तो इससे आपको सेटअप की एक्यूरेसी पता चलेगी कितनी बार काम कर रहा है, कितनी बार नहीं कर रहा है। जितने भी प्रॉफिटेबल ट्रेड्स आपने लिए उसमें आपको पता चलेगा कि क्या कॉमन था, क्या अनकॉमन था। तो लूजिंग ट्रेड में जो कॉमन था उसको एलिमिनेट करना है, प्रॉफिटेबल ट्रेड में जो कॉमन था उसको अपने सेटअप में और अच्छी एक्यूरेसी के साथ जब भी वो फैक्टर आपको दिखता है जो कॉमन फैक्टर है प्रॉफिटेबल ट्रेड में, वो अगर दिखेगा तो आप और अच्छे से ले पाओगे ट्रेड। इस तरह से same setup, single trade per day, same instrument, ये सारी चीज़ें आपको एक्यूरेसी बढ़ाने में ऑटोमेटिकली हेल्प कर देगी, आप इसका रिजल्ट देखोगे। फिफ्थ जो टिप है कि कैसे हमको एक्यूरेसी बढ़ानी है वो है थिंकिंग इन प्रोबेबिलिटीज़। हमको प्रोबेबिलिटी में सोचना है कि आज मार्केट को यहाँ से नीचे गिरने की प्रोबेबिलिटी क्या है। अगर मार्केट को आज नीचे आना होता तो ये ऐसा क्यों करता, अगर मार्केट को इस तरह से बिहेव करना है तो इसको इस तरह से करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इस तरह की प्रोबेबिलिटी को ध्यान में रख के अगर आप TRADING प्लान बनाओगे तो आपकी एक्यूरेसी ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। तो प्लान बनाओ, लेकिन प्रोबेबिलिटी कितनी है उस प्लान को सक्सेस करने की, सक्सेस होने की, उसको भी देखो। पहले एनालाइज कर लो कि क्या आज मार्केट नीचे आ सकता है, ओके अगर लग रहा है आ सकता है तो फिर प्लान बनाओ कि मार्केट इस तरह से बिहेव करेगा, पहले मार्केट प्रूव करेगा तो ही मैं इस तरह से ट्रेड लूँगा, राइट। इस तरह से आपको प्लान करना पड़ेगा, इस तरह से आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी पड़ेगी कि आज मार्केट की क्या प्रोबेबिलिटी है। आप रॉन्ग भी हो सकते हो, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि इस तरह से आप टिप्स फॉलो करोगे तो आप 100% एक्यूरेसी करोगे, लेकिन अगर 50% एक्यूरेसी है तो हो सकता है 65-70 तक आपकी एक्यूरेसी ऐसे हो जाए। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी किस तरह से 5 टिप्स है, बहुत ईजी टिप्स है, कोई रॉकेट साइंस नहीं बता रहा हूँ मैं आपको कि इस इंडिकेटर को लगा लो, इस क्रॉसओवर के नीचे रहेगा तो शॉर्ट करो, ऊपर रहेगा तो शॉर्ट करो, करो आर एस आई डाइवर्जेंस रहेगा तो इस तरह की कोई टिप्स नहीं होती है। मार्केट में सिंपल चीज़ें काम करती है, सिंपल चीज़ों पे ही आपको फोकस करना पड़ता है। Thank you for watching this video guys, see you in the next video. Thank you.